नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के मुख्य समाचारों में हम बात करेंगे जनता की कमाई से पैसा निचोड़ रही मोदी सरकार की, अयोध्या को मिली करोड़ों की सौगात की, राजस्थान में भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार की, भगवान श्री राम को अयोध्या से भाजपा उम्मीदवार बनाने के शिवसेना के बयान की बात करेंगे, कांग्रेस के दो प्रतिशत पाप कम करने के लिए भाजपा की नसीहत की और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में बीजेपी राम मंदिर को धीरे धीरे विरासत का मुद्दा बना रही है। इसके साथ ही और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राम मंदिर के उद्घाटन से पहले अयोध्या को दी रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट की सौगात। आठ किलोमीटर का रोड शो करने के बाद की अपील, बोले 22 जनवरी को अयोध्या न आए, इससे व्यवस्थाएं बिगड़ेंगी। साढ़े पांच सौ साल इंतजार किया, कुछ दिन और करें। राजस्थान में भजनलाल सरकार का हुआ मंत्रिमंडल विस्तार, 22 विधायकों ने ली मंत्री पद की शपथ, जिनमें से 12 कैबिनेट, 10 राज्य मंत्री बनाए गए। साथ ही श्रीकरणपुर सीट से प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को मंत्री बनाया गया। यह राजस्थान में पहला मामला है जब चलते चुनाव के बीच प्रत्याशी को मंत्री बनाया गया है। भाजपा कार्यकाल में रेल किराया बढ़ा और प्लेटफॉर्म टिकट भी हुआ महंगा। कांग्रेस नेता rahul gandhi ने बेरोजगारी और महंगाई जैसे मुद्दों को लेकर मोदी सरकार को लिया आड़े हाथ। कहा, मोदी सरकार जनता की कमाई से पैसा निचोड़ रही है। बीजेपी कर रही राम जी के नाम पर राजनीति। शिवसेना सांसद संजय रावत ने मोदी सरकार को लिया आड़े हाथों। बोले, अब सिर्फ यही कहना बाकी रह गया है कि भगवान श्री राम ही हमारे उम्मीदवार होंगे। लेफ्ट पार्टी के लोगों की औकात नहीं जो टीएमसी के साथ बैठे। mamata banerjee के नेता कुणाल घोष ने किया सीपीआईएम पर जोरदार हमला। बोले, सीट बंटवारे पर अंतिम फैसला mamata banerjee का ही होगा। दस दिन की विपश्यना साधना के बाद वापस लौटे दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल। बोले, इस साधना से मिलती है असीम शांति, अब नई ऊर्जा के साथ करेंगे जनता की सेवा। भगवान राम सिर्फ हिंदुओं के नहीं पूरे विश्व के हैं। जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम फारूक अब्दुल्ला ने दी मुबारकबाद। बोले, हमें उस भाईचारे को बनाए रखने के लिए काम करना होगा जो आहिस्ता आहिस्ता हमारे वतन से गायब हो रहा है। महाराष्ट्र में शिवसेना कांग्रेस में बड़ी तकरार, संजय रावत तेईस सीटों पर अड़े तो कांग्रेस नेता संजय निरुपम ने उठाए सवाल। कहा, यह बचकानी बात, आपकी पार्टी के पास जनाधार ही है क्या? कांग्रेस इंडिया गठबंधन को मजबूत करने के लिए ज्यादा गंभीर नहीं, bihar सीएम नीतीश कुमार बोले। कांग्रेस जातीय जनगणना की बात तो करती है लेकिन कभी इस पर चर्चा नहीं करती। जाति जनगणना के लिए मैं करूंगा पूरे देश का भ्रमण। PM Modi ने दिया दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत का फॉर्मूला। बोले, ज्ञान पर ध्यान और ज्ञान को सम्मान देने से ही विकसित राष्ट्र का संकल्प होगा पूरा। बता दें कि अपने फॉर्मूले को डिकोड करते हुए PM Modi ने कहा कि ज्ञान में जी का अर्थ है गरीब, वाई का अर्थ है युवा, ए का अर्थ है अन्नदाता अर्थात किसान और एन का अर्थ है नारी शक्ति।
कैंसर से जंग जीतना अब और होगा आसान। भारत के वैज्ञानिकों ने तैयार की पहली सिरप। कीमोथेरेपी में इस्तेमाल होने वाली इस दवा का नाम प्रीवेल रखा गया है। ब्लड कैंसर के रोगियों के लिए यह दवा ला सकती है क्रांति। जामा मस्जिद के शाही इमाम सैयद बुखारी बोले, मुस्लिम जगत युद्ध रुकवाने में विफल रहा, अब पीएम नरेंद्र मोदी ही कुछ कर सकते हैं। सोनिया गांधी अगर राम मंदिर जाए तो कांग्रेस के दो प्रतिशत पाप हो जाएंगे कम। असम सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने विपक्ष को दी नसीहत, कहा विपक्ष के नेता इनविटेशन मिलने के बाद भी सोच विचार कर रहे हैं, उन्हें राजनीति को परे रखकर अयोध्या जाना चाहिए। पूर्वोत्तर में मोदी सरकार की एक और बड़ी जीत, असम के उग्रवादी संगठन यूएलएफए और केंद्र सरकार के बीच हुआ शांति समझौता, 700 कैडरों ने किया समर्पण। अयोध्या राम मंदिर में लगाई जाएगी 600 किलो वजन की घंटी, बजाने पर आएगी ओम की आवाज। 25 लाख के खर्च से 400 कारीगरों ने किया तैयार। बाबरी मस्जिद के पक्षकार इकबाल अंसारी ने अयोध्या में PM Modi पर की पुष्प वर्षा, बोले मोदी सबके प्रधानमंत्री, उनके कार्यकाल में अयोध्या में विकास हुआ। शीतलहर की चपेट में उत्तर भारत, एमपी, राजस्थान समेत सात राज्यों में कोहरे का अलर्ट। धुंध की वजह से 80 फ्लाइट्स और 30 ट्रेनें हुई प्रभावित। 2 जनवरी तक पहाड़ों पर होगी बर्फबारी। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे शनिवार को अयोध्या पहुंचे पीएम नरेंद्र मोदी की, क्योंकि 22 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले प्रधानमंत्री का यह दौरा कई मायने में खास माना जा रहा है। क्या है इसके पीछे की बड़ी वजह, देखिए इस खास रिपोर्ट में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राम मंदिर के उद्घाटन से पहले अयोध्या को रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट की सौगात दी। शनिवार को सबसे पहले पीएम ने रेलवे स्टेशन को अयोध्या वासियों को समर्पित किया। उसके बाद एयरपोर्ट से रेलवे स्टेशन तक रोड शो किया गया और फिर बटन दबाकर अयोध्या को एयरपोर्ट की सौगात दी। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से अपील की कि 140 करोड़ देशवासियों से प्रार्थना करता हूं कि आप 22 जनवरी को सभी अपने घरों में श्री राम ज्योति जलाएं और दीपावली मनाएं। 22 जनवरी की शाम पूरी तरह जगमग होनी चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि एक समय था जब यहीं अयोध्या में रामलला टेंट में विराजमान थे। आज पक्का घर सिर्फ रामलला को ही नहीं बल्कि देश के 4 करोड़ गरीबों को भी मिला है। आज पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ 22 जनवरी के ऐतिहासिक क्षण का इंतजार कर रही है। भारत की मिट्टी के कण कण और जन जन का मैं पुजारी हूँ। मैं भी उतना ही उत्सुक हूँ। ये उत्साह उमंग आज अयोध्या की सड़कों पर नजर आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि पूरी अयोध्या नगरी सड़क पर उतर आई है। भविष्य का संकेत देते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि आने वाले समय में अयोध्या नगरी अवैध क्षेत्र नहीं है, बल्कि पूरी यूपी के विकास को ये दिशा देने वाली है। वंदे भारत और नमो भारत के बाद अब एक और आधुनिक ट्रेन देश को मिली है। नई ट्रेनों का नाम अमृत भारत रखा गया है। इन ट्रेनों की ये त्रिशक्ति भारतीय रेलवे का कायाकल्प करने जा रही है। आज देश में सिर्फ केदार धाम का पुनरुद्धार ही नहीं हुआ, बल्कि 315 से ज्यादा नए मेडिकल कॉलेज भी बने हैं। आज देश में महाकाल महालोक का निर्माण ही नहीं हुआ है, बल्कि हर घर जल पहुंचाने के लिए पानी की 2 लाख से ज्यादा टंकियां भी बनवाई गई हैं।
एक तरफ राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर उत्साह और उमंग की लहर है, तो वहीं दूसरी ओर विपक्ष की कुछ पार्टियां भाजपा पर इस कार्यक्रम का राजनीतिकरण करने का आरोप लगा रही हैं। संजय रावत ने तो यहां तक भी कह दिया है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी भगवान श्री राम को अपना उम्मीदवार बना सकती है। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख जैसे जैसे नजदीक आ रही है, उसे लेकर तरह तरह की राजनीतिक प्रतिक्रिया भी सामने आ रही है। शनिवार को जब प्रधानमंत्री अयोध्या पहुंचे तो शिवसेना सांसद संजय रावत ने भाजपा पर तंज कसते हुए कहा, जिस तरह से बीजेपी देश में राम के नाम पर राजनीति कर रही है, उससे ऐसा लग रहा है कि यह जल्द ही प्रभु श्री राम को चुनाव में खड़ा करने का ऐलान करेंगे और कहेगी भगवान राम अयोध्या से उनकी पार्टी के उम्मीदवार होंगे। वहीं कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि राम सारे देशवासियों के लिए एक है, लेकिन मैं देख रहा हूं कि धीरे धीरे राम मंदिर सियासत का मुद्दा बनता जा रहा है। उन्हें धर्म के अंगना से निकालकर सियासत के अंगने ले जाया जा रहा है, जबकि राम को राजनीति में नहीं लाना चाहिए। इधर असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने विपक्षी पार्टियों और उनके नेताओं के 22 जनवरी 2024 के कार्यक्रम में शिरकत करने को लेकर टिप्पणी की है। उन्होंने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा है कि विपक्ष के लोग अयोध्या जाएं या ना जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे वहां की रौनक कम नहीं होगी। उन्होंने कहा कि भारत के लोग उत्साहित हैं, हम लोग तो तरस रहे हैं कि कब निमंत्रण मिले। उनको निमंत्रण मिला है तो वो उसमें भी राजनीति देख रही हैं। विपक्ष के नेता इनविटेशन मिलने के बाद भी पता नहीं क्या सोच विचार कर रही हैं। राजनीति को परे रखकर उन्हें अयोध्या जाना चाहिए, लेकिन बाबर के लोगों से डरते हैं ये। rahul gandhi और कांग्रेस के नेता नहीं जाएंगे राम मंदिर देखने। जब हिंदुओं का दबाव बढ़ेगा सिर्फ तभी जाएंगे ये। दबाव तो कांग्रेस राजस्थान की भाजपा सरकार पर भी बना रही थी मंत्रिमंडल विस्तार के लिए, और इसी दबाव की गूंज अब दिल्ली पहुंची तो उसका नतीजा ये आया कि कल राजस्थान में भाजपा सरकार का मंत्रिमंडल विस्तार हो गया। ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट। राजस्थान में भजनलाल सरकार मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया है। राज्यपाल कलराज मिश्र ने शनिवार को 22 विधायकों को मंत्री पद की शपथ दिलाई। इन 22 मंत्रियों में 12 को कैबिनेट और 10 को राज्य मंत्री बनाया गया है। वहीं सांसद पद छोड़कर विधायक बने किरोड़ी लाल मीणा और राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। इनके अलावा जिन्होंने कैबिनेट मंत्री पद की शपथ ली उसमें राजेंद्र सिंह खीवसर, बाबूलाल खराड़ी, मदन दिलावर, जोगाराम पटेल, सुरेश सिंह रावत, अविनाश गहलोत, जोगाराम कुमावत, हेमंत मीणा, कन्हैयालाल चौधरी और सुमित गोदारा शामिल है। वहीं ओटाराम देवासी, विजय सिंह चौधरी, मंजू बागमार, के के बिश्नोई और जवाहर सिंह मेंडम में ने राज्य मंत्री के रूप में शपथ ली है। इसके अलावा जिन विधायकों ने राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के रूप में शपथ ली है उसमें संजय शर्मा, गौतम कुमार, झाबर सिंह खर्रा, सुरेंद्र पाल टीटी और हीरालाल नागर का नाम शामिल है। गौरतलब है कि भाजपा ने श्रीकरणपुर सीट से प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को मंत्री बनाया है। यह देश में पहला मामला है जब चलते चुनाव के बीच प्रत्याशी को मंत्री बनाया गया है। श्रीकरणपुर सीट से कांग्रेस प्रत्याशी गुरमीत सिंह कुन्नर के निधन के कारण चुनाव कैंसिल हो गए थे।
वहां 5 जनवरी को वोटिंग है। नियमानुसार कोई भी वयस्क भारतीय नागरिक बिना विधायक बने छह महीने तक मंत्री बना रह सकता है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और दो डिप्टी सीएम को मिलाकर अब सरकार के मंत्रियों की संख्या 25 हो गई है। राजस्थान में कोटे के हिसाब से 30 मंत्री बन सकते हैं। अब पांच मंत्रियों की जगह खाली है। कैसा लगा राजस्थान का मंत्रिमंडल विस्तार, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और देश की महत्वपूर्ण खबरों की तुरंत अपडेट पाने के लिए हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और ट्विटर फेसबुक पर हमें फॉलो करें, जिसकी लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी गई है।